सुन्दर रूप इस धरा का आचल जिसका नीला आकाश परवत जिसका उचा मस्तक उस पर चांद सूरज की बिंदियों का ताच नतियों जणनों से छलकता यववन सतरंगी पुष्प लताओ ने किया श्रंगार खेद खलिहानों में लहलाती फसले बिखराती मंद मंद मुसकार प्रकरती कहने को तो एक छोटा सा शब्द है लेकिन इसमें संसार का हर तत्व समाहित है वायू, अगनी, जल, आकाश, प्रत्वी, पशुपक्षी, पेड़ पौधी, नदियां और जड़ने ये सब प्रकरतिक धरोहर हैं प्रकरती के कारण ही इस धर्ती पर जीवन संभव है हमारा प्रकरतिक वातवर्ण हमें शारेरिक और मानसिक सुकून देता है इसी तरहां प्रकरती के अनूठे संदर्रे को अपने आप में समेटे हुए एतिहासिक बंद परेठा जहां कल-कल बहते निर्मजल और उन्मुक्त अकाश में चहे चहाते पक्षी आपका बेश सबरी से इंतजार कर रहे हैं ये प्रकरती शायद कुछ कहना चाती है हमसे ये हवाओं की सरसरा हट ये पेड़ों पर फुदकते चिडियों की चैचाहा हट ये समंदर की लहनों का शोग ये बारिश में नाचते सुंदर मोड कुछ कहना चाती है हमसे ये प्रकरती शायद कुछ कहना चाती है हमसे ये खुबसूरत चांदने राद, ये तारों की जिल मिलाती बरसाद, ये खिले हुए सुन्दर रंग बिरंगे फूल, ये उड़ते हुए धूल, कुछ कहना चाहती है हमसे, ये प्रकृती, शायद कुछ कहना चाहती है हमसे, ये नदियों की कल-कल, ये मौसम की हलच, ये परवत की चोटिया, ये झेंगुर की सीडिया, कुछ कहना चाहती है हमसे, ये प्रकृती, शायद कुछ कहना चाहती है हमसे, यहां बहुत कुछ है, कल-कल बहती नदियों का शोर, उचाईस से गिरते हुए ज़र्दों का संगीत मैं सुर, गाव की सोधी मिट्टी की सुकद, लेलाते खेत और भी बहुत कुछ बंद परेठा, वन्य जीव अभ्यारण और हर्याली से भरे बगीचे पर्यटकों को अपनी और आकरशित करते हैं दूसरी तरफ बसंत दर्बार, अर्थात किशन महल का अनकहा रहस से उन पर्यटकों को आकरशित करता है बसंत पहले इस लाल पत्थनों से निर्मित स्थापत्य कला का एक अनूठा नमूना है यहां के उचे उचे पहाड़ों पर आप ट्रेकिंग का आनंद ले सकते हैं और प्रातेहकाल की स्वच हवा में व्यायाम करके अपने शरीर को स्फूर्ती प्रदान कर सकते हैं हरी भरी वादियां लहलाहते खेत प्रदूशन मुक्त वातवरन आज के इस यूग में बहुत दुडलब है ये सब आपको यहां देखने को मिलेगा बंद बरीठा के नजदीक दर परहना जहां स्वच जल के साथ उचाई से गिरते हुए जड़ने का आप आनंद ले सकते हैं जल परवत हरियाली और मनोरम में प्राकरतिक वातवरन का अनूठा संगम है दर बरहना यूद इसके देखने का अना झाल झाल इसी तरह के अनेक रहस्यों को अपने आप में संजोए हुए बंद बरेठा प्राकर्तिक संदर से परिप्राइप मनुरम में स्थान बंद परेठा राजस्थान में भरतपुर के नजदीक बंद परेठा आप अवश्य आएं यहां के प्राकर्तिक वातावरन में आपको सुखान उबूती होगी और अनेक प्रकार के कष्ट और रोगों से आप मुक्ती पाएंगे प्रकर्तिक की गोद में अनेक रहस्यों को छुपाई होएं बंद परेठा प्रकर्तिक की गोद में वो सुख है जो हजारों की संपत्ती पाकर भी नहीं मिलता इसके सानिध्य में रहकर मनुष्य जीने की प्रेठना पाता है प्रकर्तिकी हर्याली में सुख और शान्ती है आधुनिक्ता में सुविधाएं हैं परन्तु सुविधाएं जीने के लिए काफी हो यह भी संभव नहीं है एक समय था जब चारों और आधुनिक्ता के लिए लोग मारे मारे फिरते थे आज एक समय है जब मनुष्य प्रकर्ति की और मुढ रहा है आधुनिक्ता में आकर्शन है परन्तु उस आकर्शन का प्रभाव लंबा नहीं होता अब इस आकर्शन का मोहपाश खुलता है तो मनुष्य हैरान रह जाता है प्रकृती का सभाव सरल है शांत सुखकारी है यहां शीतलता भी है चंचलता भी है विरल शांती भी है मन को प्रसन करने वाले द्रश भी है अतेहे हे मनुष्य तुम इसकी और बढ़ो और अपने जीवन को सुख से भर दो प्राकरतिक स्त्रोतों से भरपूर बंद परेठा बाहें फैलाए हुए आपका इंतजार कर रहा है